कृपया ध्यान दीजिए।
I C F coach वाली राजधानी और I C F coach वाली शताब्दी एक्सप्रेस एक सौ बीस या एक सौ तीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती है, जबकि नार्मल ICF coache एक सौ दस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ऊपर क्यों नहीं जाते? तो अगर आपके दिमाग में भी इस तरह के सवाल घूमते हैं तो इस वीडियो में आपको आपके सवाल का जवाब जरूर मिलेगा। नार्मल ICF coache वाली ट्रेन एक सौ दस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ऊपर क्यों नहीं जाती, जबकि ICF coache वाली राजधानी और शताब्दी एक सौ तीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती है? तो आपको बता दें, इसके पीछे कई सारे टेक्निकल कारण होते हैं। नार्मल ICF coache में जो भी लाइट या पंखे लगे होते हैं, उन तक सप्लाई पहुंचाने के लिए कोच के नीचे एक ऑल्टरनेटर लगा होता है और जब पहिए घूमते हैं तो ऑल्टरनेटर भी घूमता है, जिससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है और इस इलेक्ट्रिसिटी से बैटरी को चार्ज किया जाता है। फिर इसी बैटरी से पंखे या लाइट को सप्लाई दी जाती है। सभी कोच के नीचे इंडिविजुअल ऑल्टरनेटर लगे होते हैं। जब लोकोमोटिव स्टार्ट होता है और कोच को खींचना शुरू करता है तो लोकोमोटिव को शुरू में बहुत ताकत लगानी पड़ती है, क्योंकि ट्रेन के व्हील के साथ साथ ऑल्टरनेटर को भी घुमाना पड़ता है। तो बात साफ है कि यहाँ पर ट्रेन की स्पीड कम हो जाती है। वहीं अगर ICF शताब्दी या राजधानी की बात करें तो इसमें सारे कोच एसी होते हैं। सभी कोचों में एसी होने के कारण कोच के नीचे जो ऑल्टरनेटर लगे हैं, ये ऑल्टरनेटर सारे एसी को सप्लाई नहीं दे पाएंगे। तो इसके लिए सारे ऑल्टरनेटर को हटाकर कोच के नीचे दोनों तरफ अंत में जनरेटर लगा दिए जाते हैं, जिससे लोकोमोटिव आसानी से कोच को खींच पाते हैं। जाहिर सी बात है कि जब कोच के नीचे लगे ऑल्टरनेटर हटा दिए जाते हैं तो लोकोमोटिव पर ज़्यादा जोर नहीं पड़ता है, जिससे ट्रेन की स्पीड बढ़ जाती है। वहीं बात करें दूसरे टेक्निकल रीज़न की, तो वो ये है कि नार्मल ICF coache में विंडो ओपन होते हैं, जिससे एयर का प्रेशर बहुत ज़्यादा पड़ता है, जिससे लोकोमोटिव बहुत अधिक ताकत लगाने के बाद भी स्पीड के साथ कोच को नहीं खींच पाते हैं। लेकिन अगर बात करें ICF वाली राजधानी या शताब्दी की, तो इनके विंडो क्लोज रहते हैं, कोच पूरी तरह सील होते हैं, जिससे हवा का दबाव कम पड़ता है और लोकोमोटिव को कोच खींचने में कम ताकत लगानी पड़ती है।
इसी वजह से ये लोकोमोटिव बड़ी आसानी से एक सौ तीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलते हैं। तीसरा टेक्निकल कारण ये है कि ICF वाली शताब्दी या राजधानी जो होती है, इसका रूट पहले से डिसाइड होता है। ये मैक्सिमम परमिसिएबल स्पीड यानी अधिकतम अनुमेय गति वाले रूट पर ही चलती हैं, जबकि नॉर्मल ट्रेनें एक सौ दस किलोमीटर पर आवर वाले रूट पर चलती हैं। इससे ज़्यादा की स्पीड पर चलने की इस रूट पर परमिशन नहीं होती है। इसलिए ICF वाले नॉर्मल कोच को एक सौ दस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ऊपर नहीं चलाया जाता है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये समझ में आ गया होगा कि क्या वजह है कि नॉर्मल और शताब्दी या राजधानी ट्रेन की स्पीड में इतना फर्क क्यों होता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please like, subscribe and share ज़रूर कर दें।
हम आपकी सफल, सुखद एवं मंगलमय यात्रा की कामना करते हैं।